नमस्कार, CNEWS BHARAT में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रजा सिंह। गांव किसान की पृष्ठभूमि से आने वाले हाथरस की सादाबाद तहसील के गांव चिरावली के रहने वाले के पी सिंह ठैनुआं एक पढ़े लिखे युवा इंजीनियर हैं। इन्होंने विभिन्न संगठनों के बड़े किसान नेता ठाकुर भानु प्रताप सिंह व राकेश टिकैत के साथ भी कार्य किया है। ये कई किसान आंदोलनों का हिस्सा भी रहे हैं। गांव किसान के मुद्दे पर केंद्र सरकार व राज्य सरकार के समक्ष मीडिया के माध्यम से अपनी बात मुखरता से रखते रहे हैं। आजकल गांव किसान उन्नयन यात्रा के तहत पूरे देश में अकेले ही प्रगतिशील किसानों के विचारों को जानने व गांव किसान की जमीनी समस्याओं को जानने के लिए निकल पड़े हैं। किसानों को प्रशिक्षण व्यवस्था, प्राकृतिक खेती, श्री अन्न, millets, one drop more crop mission, पर्यावरण संरक्षण, जल संरक्षण, सौर ऊर्जा, गांव किसान को बाजार का प्लेटफॉर्म देने में सहायता, किसानों के बच्चों की शिक्षा, सामाजिक कुरीतियों के खिलाफ संघर्ष व ग्लोबल वार्मिंग आदि वैश्विक मुद्दों पर कार्य कर रहे हैं। आपको बता दें कि इनका कहना है कि बिना गांव किसान के विकास के विकसित भारत की कल्पना नहीं की जा सकती है। आइए हम सुनेंगे देश के जाने माने किसान नेता के पी सिंह ठैनुआं को और जानेंगे गांव किसान का विकास कैसे होगा। सर, बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत आपका भी अभिनंदन है। और CNEWS BHARAT लगातार किसानों और गांव की आवाज़ को बुलंद करता रहता है, इससे हमें बड़ा अच्छा लगता है।
सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि आप इंजीनियर से किसान नेता कैसे बने?
अब जब हम नब्बे के दशक में अपनी प्राइमरी एजुकेशन हमने शुरू की, छोटे थे तब तो खेतों में जाते थे। आजकल हम बाज़ार में सब्जियां लेने जाते हैं, पहले हम अपने खेत में ही सब्जियां उगाकर और ख़ुद अपने हाथ से तोड़ के लाते थे। उस समय हमने देखा था बहुत छोटे-छोटे बच्चे जब उनके माता-पिता खेतों में कार्य करने जाते थे तो उन्हीं के साथ जाते थे, वहीं पर दोपहर में अपना भोजन करते थे। और मुझे ये लगता है कि आज के समय से पहले एग्रीकल्चर पर ही पूरा भारत डिपेंड था, डिपेंड आज भी है, लेकिन उस समय रियल में एक कृषि युग चल रहा था जिसे हरित क्रांति कहा जाता है। उस समय मैंने यह देखा कि कर्ज, किसानों पर जो कर्ज हुआ नब्बे के दशक के बाद लगातार, कहते हैं सब पिछले सत्रह सा, अठारह सालों में पैंतालीस लाख करोड़ का एमएसपी न मिलने से नुकसान हुआ है किसान का। तो हमने वो कर्ज से, अ, के कारण होती हुई एफआईआर देखी हैं, किसानों को आत्महत्याओं की जो खबरें हैं वो हमने आसपास के गांव में भी सुनी है कि किसान ने, अ, उसकी फसल का उत्पादन न मिलने के कारण आत्महत्या कर ली। तो हमारा एक बाई नेचुरल यह लगाव रहा कि जब भी कभी एजुकेशन के बाद किसी भी बड़े फील्ड में जाएंगे तो गांव किसान की चीज़ों को ज़रूर ध्यान में रखेंगे और उनकी तरफ हमारा एक बचपन से झुकाव रहा। अब इंजीनियर का जो दिमाग होता है वो मल्टी टैलेंटेड होता है, उसको बेसिक साइंस की भी नॉलेज होती है, बाकी समाज की भी नॉलेज होती है। तो हमने ये सोचा कि अपने ये स्किल जो आज हमारे अंदर IT या सिविल इंजीनियर जो भी स्किल है, इसका यूज हम, आपने सुना होगा आजकल एआई का ज़माना है, एआई से भी आगे जनरेशन तरक्की करेंगी, लेकिन गांव किसान और जो हमें अन्न खाना है उसको सुरक्षित रखने की जिम्मेदारी हम सबकी है। उसके लिए हम अपनी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इस देश के किस, गांव किसान को समृद्ध करने में कर रहे हैं। और आ, हमने अपना जो इंजीनियरिंग स्किल है वह गांव किसान के लिए बचा के रखा है।
सर, एमएसपी एक बड़ा मुद्दा है, इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
देखिए, मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी, न्यूनतम समर्थन मूल्य, और एक होता है मैक्सिमम रिटेल प्राइस एमआरपी।
जी।
जो किसानों को जो मिलता है वह मिलता है न्यूनतम समर्थन मूल्य।
जी।
जो जब आ, kisan andolan हुए पुराने समय में, तो 2006 में स्वामीनाथन आयोग ने एक रिपोर्ट पेश की थी जिसमें कहा गया था कि किसानों के उत्पाद का जितना मान लो सौ रुपये की लागत लग रही है तो उन्हें डेढ़ सौ रुपये उसका मूल्य मिलना चाहिए।
जी।
और भी उस स्वामीनाथन आयोग में बहुत सारी सिफारिशें थी जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने उनको भारत रत्न भी दिया, डॉक्टर स्वामी एम एस स्वामीनाथन ने, क्योंकि यह एक ऐसा अच्छा सर्वे था कि किसान की जिस तरीके से हालात आज गरीब और किसान मजदूर के बच्चों की आप हालत देखेंगे तो वो दस दस हजार पंद्रह पंद्रह हजार की नौकरी शहरों में कर रहे हैं और उनके लिए बड़ा चैलेंजिंग हो गई है आर्थिक जिंदगी, क्योंकि उन्हें एग्रीकल्चर सेक्टर में कोई फायदा नजर आता नहीं है। आप लगा लीजिए एक एग्रीकल्चर में ही ऐसा हो रहा है कि उनकी जो फसल है सौ रुपए की लागत लग रही है, कई बार तो वो बीस रुपए भी उसको नहीं मिल पा रहे।
जी।
तो ऐसे समय में ये एमएसपी को लेकर मेरा जो आपने सवाल कहा, एमएसपी को लेकर सरकार जरूर सोचे, इसकी गारंटी सरकार को देनी चाहिए।
जी। जी।
हम तो ये कह रहे हैं एमएस किसानों की छोड़ो, किसी भी उत्पाद का जब मूल्य आप अपना तरीके से निर्धारित कर सकते हैं तो किसान के साथ पक्षपात ना हो।
जी।
किसानों को एमएसपी की गारंटी का जो मुद्दा है हम उसका समर्थन करते हैं। हाँ, कुछ सरकार करती है कि सरकार का ये तर्क रहता है कि कुछ फसलों पे एमएसपी देने लगे तो एकदम असंतुलन पैदा हो जाएगा, एक ही फसल को किसान करने लग जाएंगे, मतलब उसे कहते हैं फसलों का विविधीकरण।
जी।
उसके लिए सरकार अलग अलग तरीके से अलग अलग मूल्यों पर एमएसपी निर्धारित कर सकती है। लेकिन एमएसपी के मुद्दे पर अगर सरकार ये चाह रही है कि हम खाली किसानों को टेक्निकली समझा के उन संतुष्ट कर लेंगे, ऐसा नहीं। एमएसपी का मुद्दा है और रहेगा।
सर, आ, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ही किसानों की समस्याओं को लेकर उनके लिए तरह-तरह की योजनाएं निकालते रहते हैं और इन चीज़ों से आप कितना संतुष्ट हैं, जो भी योजनाएं केंद्र सरकार और राज्य सरकार लेकर आती है?
हम्म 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 हम्म। देखिए, मैंने मेरे याद में मैंने दो सरकारें देखी हैं, एनडीए सरकार, यूपीए सरकार।
जी।
और सरकारें वोट के लिए कर्ज माफी के मुद्दे को बहुत ज़्यादा चुनाव के समय हाईलाइट करती हैं।
जी।
जो सरकारों का जो एफर्ट है वो किसानों को एक मरहम लगाने जैसा एफर्ट है, उनका स्थायी समाधान सरकारों के पास है ही नहीं। आप लगा लीजिए, इस देश में किसान सम्मान निधि दी जा रही है, आपको बहुत सारे यंत्रों पर सब्सिडी मिल रही है, आपको प्रशिक्षण टेक्निकल लेवल पर भी बहुत ज़्यादा सरकार कौशल विकास एक मंत्रालय अलग से बना, उसके माध्यम से स्किल डेवलपमेंट भी हो रहा है।
जी।
लेकिन किसान जब समृद्ध होगा, जब सरकार उनकी जो समस्याएं हैं, सबसे बड़ी समस्या क्या है किसान की कि उसकी भूमि की जो जोत है, जो उसका क्षेत्रफल है एग्रीकल्चर का, वो घटता जा रहा है। और उस एग्रीकल्चर में आप देखोगे, जैसे एक भाई पे सौ बीघे जमीन थी, उसके चार भाई हो गए तो वो पच्चीस बीघे रह गई, और पता चला अब डेढ़ दो बीघे, तीन बीघे, पाँच बीघे जमीनें आ रही हैं। तो हमें सबसे ज़्यादा जो सरकार से आ, आ, जो आशा है वह है कि भूमिहीन किसान, जो किसान जिस पर पहले खेती करता था, आज क्षेत्रफल खेती नहीं है, भूमिहीन कृषकों के लिए सरकार लगातार अपनी योजनाएं लाए, उनके परिवार का जीवन यापन कैसे हो, और जो सरकारी योजनाओं का लाभ अपात्र लोगों को न मिले। अपात्र लोग कैसे होते हैं? किसान सम्मान निधि मेरे नज़र में जो हमारी जो नारी होती हैं, स्त्रियां होती हैं, जो गृहिणी, उनको मिलना चाहिए, क्योंकि स्त्रियों का सबसे ज़्यादा, महिलाओं का महिलाओं का सबसे ज़्यादा योगदान एग्रीकल्चर में रहता है। वो घर पर रह के अपना खेत का और सबका काम करती हैं और वह आर्थिक मैनेजमेंट भी जानती हैं। तो जब महिलाओं को, इन किसानों को भी सम्मान निधि मिले और महिलाओं को कुछ ज़्यादा उससे डबल मिले, मान लो इनको मिल रहा है छः हज़ार, तो महिलाओं को आप बारह हज़ार रुपये सम्मान निधि दीजिए, तो उससे बहुत बड़ा लाभ होगा। तो मेरी सरकारों से, केंद्र सरकार और राज्य सरकार से यही निवेदन है कि बिना किसानों के सुझाव के कोई फैसला न लें। देश में सबके आयोग बने हुए हैं, लेकिन किसान आयोग अभी तक इस देश में है नहीं। तो किसान आयोग की मांग को मैं लगातार किसान आंदोलनों से लगातार अब भी उठाता रहता हूँ और इस मिशन को लेकर हम अगले तीन महीने जो अपना जो कृषि एवं ऋषि यात्रा करने जा रहे हैं, इन सब मुद्दों पर यह मेन मुद्दा होगा कि देश में किसान आयोग बने, जिससे कि किसानों के हित के फैसले किसानों के सुझाव के आधार पर लिए जाएं।
सर, अ, मेरा अगला प्रश्न है, अ, जैसे कि आपने अभी बताया कि किसान पलायन कर रहा है, शहर की तरफ आ रहा है, इस पे आप क्या कहेंगे?
हम्म, हम्म।
गांव से पलायन कर रहे हैं किसान।
देखो, आ, हमने कोविड का समय देखा,
जी।
जब अन्य अन्य राज्यों में मजदूर जा रहे थे वापस, उस समय हमने यह भयावह देखा कि किस तरीके से गांव से लोग पलायन कर चुके हैं।
जी।
गांव से पलायन करने का जो मुख्य कारण ये रहा कि उनको उनके उत्पाद का मूल्य नहीं मिला।
जी।
दूसरी बात रही, आपने देखा होगा इतने प्राथमिक विद्यालय बने हुए हैं हर गांव में, आ, सारे आरोप आप सरकार पर ही लगाओ तो ऐसे नहीं चलेगा, हमें अपनी भी समस्याओं पर काम करना पड़ेगा कि अब प्राइमरी एजुकेशन है गांव में अवेलेबल है, लेकिन गुणवत्तापूर्ण नहीं है।
जी।
इस चीज़ पर हमारी सरकारें भी फेल हैं और हम भी फेल हैं, क्योंकि हम अपने बच्चों को बड़े बड़े ब्रांड वाले विद्यालयों में पढ़ाना चाहते हैं।
जी।
इसलिए वो कुछ लोग शिक्षा के लिए पलायन करते हैं, कुछ रोजगार के लिए पलायन करते हैं और कुछ लोग आ, समझते हैं कि शहरों में उनके लिए अवसर फैसिलिटी ज़्यादा है। देखो, मैं एक बहुत बड़ी बात कहूँगा, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने एक पूरा एक प्रोजेक्ट चलाया जिसमें कहा गया कि जो शहरी सुविधाएं हैं वो गांव में भी मिलें। तो इन चीज़ों के लिए हमें लगातार अगर पलायन रोकना है तो शहर की जितनी भी सुविधाएं हैं वो सूक्ष्म रूप से गांव में भी उपलब्ध हों। गांव में लाइब्रेरी होगी, डिजिटल पे सरकार फोकस कर रही है डिजिटल इंडिया मिशन में। आप लगाइए कि अगर स्वास्थ्य की बात करी जाए, आज भी गांव में बेहतर स्वास्थ्य की सुविधा उपलब्ध नहीं है। कुछ जगह कह के अपवाद होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जब महामारी आई, कोविड का समय आया, तो वहाँ पर हमारी सबसे बड़ी जो पोल खुली वो हमारी स्वास्थ्य सुविधाओं पर पोल खुली। तो इन सब चीज़ों को लेकर सरकारों को गंभीर होना पड़ेगा। पलायन तभी रुकेगा जब जन सामान्य अपने गांव में हर सुविधा को प्राप्त कर पाएगा।
सर, जैसे कि आपने बताया कि सरकारें योजनाएं तो बहुत चलाती हैं, पर हमारे किसानों में उतनी जागरूकता नहीं होती है। अब इसमें ऐसा क्या किया जाए कि मतलब किसानों को जागरूक किया जाए, किस तरीके से उनको उनमें मतलब हर एक किसान अपडेट रहे कि कौन-कौन सी नई योजनाएं आई हैं, और अगर उनको योजनाओं के बारे में पता भी होता है लेकिन वो योजनाओं का जो आ, आ, वो होता है फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं, क्योंकि सब जागरूकता की कमी की वजह से।
हम्म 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 हम्म
तो उनको जागरूकता किस तरीके से उनको जागरूक किया जाए?
देखो, आपने देखा होगा एनडीए सरकार में एक बहुत बड़ा जन आंदोलन ही कहूँगा उसको, स्वच्छता स्वच्छता जो मिशन है उसको लेकर हजारों करोड़ रुपए प्रचार प्रसार में पानी की तरह बहाए गए और उससे यह समाज में परिवर्तन यह आया कि आज कोई गंदगी करता है तो उसके मन में एक चीज जरूर आती है कि अरे यार हम गंदा कर रहे हैं।
जी।
वैसे ही एग्रीकल्चर सेक्टर में अगर किसान को कुछ मत दो, उसको प्रशिक्षण व उसको शिक्षा अच्छी दे दोगे तो वो स्वयं सारी अपनी जो परिस्थितियां हैं उनसे निपटने में सक्षम है।
जी।
अब क्या है, जागरूकता की ये कमी है कि श्री अन्न का मुद्दा सरकार मिलेट्स को लेकर लगातार अन्न श्री अन्न महोत्सव कर रही है।
जी। जी,
अंतर्राष्ट्रीय मिलेट्स ईयर 2023 मनाया गया, भारत के सुझाव पर मनाया गया।
जी।
इसका योगदान यह है कि जिस तरीके से हम धान की फसल में ज़्यादा पानी वाली जो खपत है, जो जिन फसलों में ज़्यादा पानी लगता है, ऐसी फसलों से बचने के लिए हमें मोटे अनाज पर आना पड़ेगा। और मोटा अनाज है ज्वार, ज्वार, बाजरा, इस तरह की जो फसलें हैं वह मोटा अनाज के अंतर्गत आती हैं और यह इन्हें पौष्टिक आहार भी कहा जाता है, सुपर फूड्स।
जी। जी, जी।
अब लेकिन अब इन चीज़ों को आपने देखा होगा बाजरे का जो मूल्य है सरकार ने सबसे ज़्यादा बढ़ाया, साढ़े लगभग अगर दुगना अगर किसी का मूल्य एमएसपी बढ़ा तो वो बाजरे पे बढ़ा।
जी।
तो देखिए कितना बड़ा मुद्दा है। लेकिन लोगों में अगर आप उनके यहाँ बोलो कि मिलेट्स क्या है तो उन्हें पता ही नहीं है ये सरकार क्या कर रही है।
जागरूकता की कमी है।
कुछ ही पढ़े लिखे लोगों को उसकी जानकारी है।
जी।
जब तक ये मोबाइल का जो यूज हम रील्स और इन सब के लिए कर रहे हैं, अगर इसका यूज एक किसानों को शिक्षा देने पे अगर करें तो मैं ये कह रहा हूँ कि लोग शहरों से पलायन तो छोड़ो, शहर जान सॉरी गांव से पलायन तो छोड़ो, शहर जाने की भी नहीं सोचेंगे, क्योंकि कोविड में जनता ने यह जान लिया है कि प्रकृति से अच्छा मित्र हमारा कोई नहीं हो सकता।
जी। जी। बिल्कुल।
उसके लिए हमें इम्यूनिटी भी बचा के रखनी है।
लेकिन अब जागरूकता अभियान के नाम पर सरकारी विभागों में कुछ कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, मुझे नहीं लगता कि वो जन जन तक पहुंच पा रहे हैं और ऐसे कार्यक्रमों को जन जन तक पहुंचाने के लिए सरकार को विशेष रूप से ध्यान देना पड़ेगा।
जी सर, कर्ज माफी लंबे समय से एक गंभीर मुद्दा रहा है किसानों का, तो इसके लिए आप क्या कहेंगे?
हम्म हम्म। देखिए, पहली बात तो ये समझिए कि कर्ज माफी किसी भी समस्या का समाधान है नहीं किसान की।
जी।
किसान को कर्ज मुक्त करने के लिए सरकारों को सबसे पहले उसकी फसल का दाम देना पड़ेगा।
जी।
सौ रुपये का अगर उसकी लागत मिल रही है, डेढ़ सौ रुपये जब तक सरकार नहीं देगी, कितनी भी बार आप कर्ज माफी कर लो, किसान के सामने उसका आर्थिक संकट खड़ा ही रहेगा।
जी।
इसीलिए हमारी सरकार से यही मांग है कि देश के किसानों पर जब उद्योगपतियों का कर्ज माफ होता है, सबका उनकी स्थितियों के हिसाब से उनको कर्ज माफ कर दिया जाता है, ये कह के कि मान लो इन लोगों को घाटा पड़ गया इस सेक्टर में तो इतनी सब्सिडी दे दो। लेकिन किसान के लिए सरकारें इसलिए नहीं सोचती, मुझे ऐसा लगता है कि उन सरकारें सोचती हैं खाली उद्योग से ही आने वाला समय चलेगा, जबकि ऐसा नहीं है। हमें एग्रीकल्चर सेक्टर को एक जो कृषि सुधार के लिए जो कानून लाए गए थे, कुछ लोगों ने उसका विरोध किया और मैंने उनका विरोध किया जिन लोगों ने उन कानूनों का विरोध किया, क्योंकि है क्या, हमें कृषि सुधार के लिए कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा। एग्रीकल्चर रिफॉर्म इस देश में बहुत आवश्यक है। इसीलिए मेरा यही कहना है कि कर्ज माफी की जगह कर्ज मुक्त योजना आनी चाहिए, जिसमें किसानों का सही सर्वे कर उनको कैसे भी ऋण मुक्त बनाया जाना चाहिए। इसके लिए सरकार के पास एक बड़ा प्लान होना चाहिए। और एक बार अगर कुछ लाख करोड़ देश के किसान पे कर्जा है तो अगर माफ कर देंगे तो वो घाटे में नहीं जाएगा, फिर वो दोबारा से खड़ा होगा किसान और हमारी जीडीपी में एक बहुत बड़ा योगदान देगा किसान।
सर, आ, पराली को लेकर किसानों पर लगातार आरोप लगते रहे हैं, ठीक है, एफआईआर वगैरह सब होती रही है, तो उस पे क्या कहना है आपका?
देखिए, पराली का जो मुद्दा है वह भी एक जन जागरूकता से जुड़ा हुआ मुद्दा है। रही किसानों पे आरोप लगाने की बात, आप जितना दिमाग किसानों को आरोपी बनाने में खर्च कर रहे हो, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज कर रहे हो, कई बार लोग डिप्रेशन में आके आत्महत्या कर जाते हैं, सैटेलाइट से आप उनकी फसल में आग लग रही है, पराली में आग लग रही है, ये जानकारी रखते हो तो और भी चीज़ों पे ध्यान देना पड़ेगा। पराली का निस्तारण एमएसएमई जो सूक्ष्म उद्योग हैं, क्योंकि पराली से और दूसरे भी प्रोडक्ट बनने की बात सामने आई है कई बार, तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं, जो ब्लॉक, जो इसे ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर बोलते हैं, खंड विकास अधिकारी, इन सब लोगों का काम सिर्फ कागजों पे लिपापोती करना रह गया है।
जी।
ये कभी भी किसान के खेत में जाके अगर खड़े होके अगर उस समस्या के बारे में किसानों को बताएंगे और इनके समाधान के बारे में, तो कभी भी पराली की कोई समस्या नहीं आएगी। और जब आपने देखा होगा दिल्ली के ऊपर कितना बड़ा प्रदूषण का संकट आ जाता है, जबकि आप देखो पराली का मुख्य कारण हमारा जो किसानों तक सही उचित समाधान न पहुंचना है। पराली का कुछ रेट भी दे सकते हैं, जब उससे प्रोडक्ट बन रहा है, जब वो उसकी पराली बिकने लगेगी तो वो क्यों जलाएगा।
जी सर, किसान सम्मान निधि से आप कितना संतुष्ट हैं?
किसान सम्मान निधि में मेरी एक ही मांग है कि आप महिलाओं को, महिला किसानों को या डबल करके या किसान सम्मान निधि दो।
जी।
बाकी आप जो 6000 दे रहे हो, हालांकि हम इससे बहुत ज़्यादा संतुष्ट या ऐसा कुछ किसानों को लाभ होता है वो तो नहीं समझते, लेकिन फिर भी किसानों के लिए किसान सम्मान निधि एक बड़ा सहारा है।
जी।
लेकिन महिला किसानों के लिए अगर यह डबल कर दी जाए तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे किसानों को इसका लाभ होगा और वह महिला किसान प्रगति करेंगी।
जी। सर, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रहे shivrajsinghchauhan, अभी कृषि मंत्री हैं, उनसे आपकी मुलाकात हुई है?
हम्म। हाँ, अभी होने वाली है हमारी मुलाकात जल्दी ही उनसे।
जी।
shivrajsinghchauhan एक जमीन से जुड़ा हुआ और एक सौम्य सरल राजनेता हैं वह, और shivrajsinghchauhan जी से एक ही उम्मीद है कि वह कोई ऐसा फैसला नहीं लेंगे कि जो किसानों को पसंद नहीं आ रहा।
जी। बिल्कुल।
उनको बड़ा ऐसा मंत्रालय मिला है जब देश में 2-3 साल से 4 साल से लगातार kisan andolan, बड़े-बड़े kisan andolan आ रहे चल रहे थे। ऐसे समय में shivrajsinghchauhan जी को बिना किसानों से लिए कोई फैसला नहीं करना चाहिए। और एक आई एक प्रोग्राम में मैं देख रहा था, किसानों के लिए वो बहुत गंभीर हैं और वो कृषि और गांव के विकास को लेकर जब वो प्रधान जो मुख्यमंत्री थे उससे ज़्यादा इस जिम्मेदारी को लेकर वह उत्सुक हैं।
जी। जी।
हम्म।
आ, सर, आ, भविष्य में किसानों को लेकर आपने कुछ योजनाएं बनाई हैं, तो क्या है वो?
हम्म। देखिए, भविष्य में मैंने एक ही योजना बनाई है कि पहले तो मैं ऋषि एवं कृषि यात्रा के माध्यम से देश के गांव किसान के पास जाऊंगा।
जी। जी।
हमारी भारतीय संस्कृति या भारत की दो ही ताकत है, कृषि और ऋषि।
जी।
कृषि क्या है? कृषि है अन्नदाता और ऋषि है ज्ञानदाता।
जी। जी।
जब अन्नदाता और ज्ञानदाता दोनों खड़े हो जाएंगे, दोनों के लिए हम, हमारा समाज तैयार होगा, तो डेफिनेटली हम वह समय पा सकते हैं जिसे भारत को विश्व गुरु कहा जाता था।
जी।
आप लगा लीजिए, बहुत सारे आईआईटी और बड़े-बड़े इंजीनियर अपने नौकरी छोड़ के आए, एग्रीकल्चर सेक्टर में काम किए, पशुपालन में काम किए और आज वो करोड़ों रुपए कमा रहे हैं अपने एग्रीकल्चर से।
जी।
मैं जिक्र करूंगा जो मन की बात में मेरी अभी मुलाकात हुई थी, मैं बाराबंकी गया था, एक देवा वहाँ पर कस्बा है, उसके पास राजौली गांव है, उसमें एक मधुमक्खी वाला स्टार्टअप है जिसके फाउंडर हैं निमित सिंह।
जी।
उनका जो नाम है अप्रिशिएट प्रधानमंत्री मोदी जी ने मन की बात में भी किया था।
जी।
वह कितना अच्छा कार्य कर रहे हैं कि भूमिहीन किसानों को निःशुल्क मधुमक्खी पालन का प्रशिक्षण दे रहे हैं और उसके माध्यम से वह काफी युवाओं को रोजगार देने में सफल हो पा रहे हैं, क्योंकि मधुमक्खी पालन क्या है, भूमिहीन किसानों के लिए एक अच्छा अवसर है।
बिल्कुल।
तो इन ऐसे युवा उद्यमियों के द्वारा, जो किसान उद्यमी हैं, इनके द्वारा अलग-अलग फील्ड में, यही नहीं कह रहा मत्स्य पालन हो आपका, आ, आ, चाहे किसी भी फसल का किसान हो, अलग-अलग फल सब्जियों की जो डिमांड है उसको लेकर मैं आपको एक बड़ी बात बताऊं, देश में एक बड़ा आंकड़ा है कि लाखों करोड़ों रुपयों का हमारा फल सब्जी बेकार हो जाता है देश के अंदर, क्योंकि भंडारण व्यवस्था है नहीं हमारे पास।
जी। जी। बिल्कुल। जी, जी।
तो ऐसा एक मॉडल बनाया है बिहार के सीवान जिले के एक किसान हैं, उनको किसान श्री के नाम से सम्मानित भी किया गया भारत सरकार द्वारा, सं-, संजीव सिंह।
जी।
उन्होंने भंडारण करके वह लाखों रुपए महीने अपना कमाते हैं और कम लागत में उन्होंने कोल्ड स्टोरेज तैयार किया। लेकिन इन आ, आ, जो आइडिया हैं, इन विचारों को अगर कोई पहुंचा सकता है तो उसमें सूक्ष्म योगदान मैं भी देना चाहता हूं।
जी।
और मेरी ऋषि एवं कृषि यात्रा का उद्देश्य भी यही है कि ज्ञानदाता और अन्नदाता का जब मिलन होगा तो इस भारत की समृद्धि होगी।
बिल्कुल। जी। जी।
दूसरी बात, कृषियों पे आजकल आपने Facebook पर रील्स देखी हैं, बहुत सारे संत महात्मा ज्ञान देते हुए नजर आते हैं, लोग उनकी अच्छी बातों को फॉलो भी करते हैं और मैं कहूँगा समाज में उनका अच्छा प्रभाव भी जा रहा है।
जी।
लोग उनकी बातों को चाहे स्वास्थ्य को लेकर, चाहे जीवन के हमारे जो गुण होते हैं उनको लेकर, सकारात्मक चीज़ों को लेकर उनके जो रील्स आते हैं उनसे सही प्रभाव पड़ता है। लेकिन वही ऋषि ये कहने लग जाएं, देश के अन्नदाता के बारे में चार बातें कहने लग जाएं, कहने लग जाएं कि प्राकृतिक खेती हर मनुष्य को प्राकृतिक खेती करनी चाहिए, केमिकल रासायनिक मुक्त खेती की तरफ जाना चाहिए, तो वो बात ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी।
सर, इस पर मेरा एक प्रश्न है कि प्राकृतिक खेती है, जैविक खेती है, दोनों में क्या अंतर है?
देखिए, जैविक खेती व प्राकृतिक खेती में बहुत छोटा सा अंतर है। जैविक खेती एक वर्मी कंपोस्ट का जो एक खाद का एक गड्ढा बनाते हैं, उसमें केंचुए केंचुए डालते हैं, केंचुओं के माध्यम से वह एक खाद तैयार किया जाता है, फिर वह खेतों में डाला जाता है। और प्राकृतिक खेती में क्या होता है, प्राकृतिक खेती में हमें कुछ उसमें कोई अलग से हमें जो रासायनिक उर्वरक है या कोई अन्य उर्वरक जिसमें रसायन का यूज है, ऐसा कोई भी उर्वरक हम उसमें यूज नहीं करते। बिल्कुल जो हमारी परंपरागत कृषि संस्कृति है, जैसे परंपरागत कृषि संस्कृति क्या है, बैलों के थ्रू उसकी खेत की जुताई, और उसमें कोई केमिकल का यूज नहीं करते थे पहले, अपनी नराई गुड़ाई करके उस खेत फसल को बड़ी मेहनत से पैदा किया जाता था। आ, आ, आपने सुना होगा जो आचार्य देवव्रत जी हैं, गुजरात के राज्यपाल, उन्होंने प्राकृतिक खेती मिशन को लेकर बहुत अच्छा मूवमेंट चलाया है और वो यहाँ उत्तर प्रदेश के किसानों को भी प्रेरित कर रहे हैं। हरियाणा में उनका एक बड़ा मॉडल है। तो जैविक खेती क्या है, थोड़ा सा आ, मतलब ज़्यादा महंगी है किसान के लिए। प्राकृतिक खेती को कहा जाता है जीरो बजट फार्मिंग, यह मूल अंतर है। तो यही है कि जैविक खेती से भी कुछ न कुछ गलत परिणाम आए थे, तो प्राकृतिक खेती के लिए लगातार हमारी सरकार बहुत अच्छे तरीके से कार्य कर रही है, लेकिन इस पर किसानों को खुद खड़ा होना पड़ेगा।
जी बिल्कुल। आ, सर, जैसे खेती किसानी में बिजली को लेकर बहुत समस्याएं रहती हैं और भी कई तरीके के पानी को लेकर समस्याएं रहती हैं, तो इन समस्याओं का क्या निदान है?
देखिए, इनका निदान ये है, हमारे देश में देश में क्या दुनिया में जल संरक्षण एक बड़ा मुद्दा है।
जी।
पहले मैं बिजली की बात करूं, बिजली बनाने में पानी का यूज होता है।
जी।
दूसरी बात यह है कि बिजली आज की जो उत्तर प्रदेश सरकार है उसने फ्री कर दी है, तो किसानों के लिए एक बड़ी राहत है।
लेकिन फिर भी कुछ इलाके कुछ अधिकारियों द्वारा, कुछ लोगों द्वारा अगर किस बिजली विभाग द्वारा किसानों का अगर शोषण हो रहा है तो उसको रोकने के लिए सरकार के पास कोई, मुझे नहीं लग रहा कि कोई विशेष योजना अभी है, क्योंकि बिजली विभाग की जो शिकायतें हैं वो लगातार किसानों के बीच मैं सुनता रहता हूँ और ज़्यादातर लोग इस चीज़ को लेकर बहुत दुखी रहते हैं।
जी।
इसलिए मेरा यही कहना है कि कम से कम किसानों को लेकर जो बिजली बिल तो आपने फ्री कर दिए, दूसरी जो चीज़ें किसानों के प्रति सम्मान भी की, सम्मान का भी तो भाव रखना पड़ेगा।
जी। बिल्कुल।
तो और रही पानी की समस्या, पानी की समस्या की ये बात है कि जो हमारे नहर रजवाए हैं उनकी समय पर सफाई नहीं हो पाती है। इस वजह से हज़ारों करोड़ रुपए उसमें लगता है हर साल, पता नहीं नहर पानी नहरों के लिए अगर ऐसे कहीं पानी नहीं आ रहा है तो इन चीज़ों पर सरकार को ध्यान रखना पड़ेगा और समय पर कार्रवाई करनी चाहिए।
सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका आ, किसानों के मुद्दों को इतनी मुखरता से रखने के लिए और आ, उनकी समस्याओं को सरकार के सामने आ, प्रस्तुत करने के लिए।
धन्यवाद।
आ, और उम्मीद करते हैं कि इन समस्याओं का अंत केंद्र सरकार और राज्य सरकार मिलकर कहीं ना कहीं ज़रूर निकालेगी। फिलहाल के लिए इस खास बातचीत में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए आप जुड़े रहिए CNEWS Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।